हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का LGR study ITI YouTube channel पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में मैथ के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं जो कि आपके आने वाले ITI प्रवेश परीक्षा के लिए काफ़ी ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों, आपका समय ना लेते हुए हम लोग क्या करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, हम लोग मैथ में संख्या पद्धति यानी कि number system से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को डिस्कस करेंगे, जिसके अंतर्गत दोस्तों आपको बता दें कि number system से हर एक साल आपके एग्जाम में चार से छः नंबर जो है देखने को मिलता है। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, इस टॉपिक को देख लेते हैं ताकि आपके एग्जाम में कोई भी प्रश्न जो है इससे बाहर ना हो, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें कि आज जो है ये दूसरा डे है, ठीक है, दूसरा डे है। पहला डे में हम लोग number system यानी कि संख्या पद्धति का जो भी थ्योरी पार्ट था दोस्तों उसको हम लोग कवर कर लिए थे। और आज हम लोग जो है क्या करने वाले हैं दोस्तों, क्वेश्चन देखने वाले हैं, ठीक है। जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन होंगे संख्या पद्धति से रिलेटेड उसको हम लोग आज लोग क्या करेंगे, कवर करेंगे। तो आप लोग अंत तक जरूर बने रहिएगा। तो चलिए क्या करते हैं, आपका समय ना लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख लीजिए दोस्तों, आज का जो पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इसमें पूछा जा रहा है कि संख्या चौंतीस सौ पैंसठ में चार के स्थानीय मान तथा संख्या इतना में सात के स्थानीय मान का योगफल क्या होगा। यहाँ पे दो गो संख्या आपको दे दिया गया है, दोनों संख्या में दोस्तों एक में चार के स्थानीय मान और दूसरे में आपको सात के स्थानीय मान का योगफल पूछा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सोल्यूशन जब आप करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे पहला संख्या दिया गया है चौंतीस पैंसठ, ठीक है। आराम से आप इसको देखेंगे, चौंतीस पैंसठ में चार का स्थानीय मान बोल रहा है। चार का स्थानीय मान कैसे निकालते हैं, देखिए दोस्तों, किसी भी संख्या का आपको स्थानीय मान निकालना हो तो उस संख्या को लिखिए, उस संख्या के बाद जितना भी अंक होगा उतना आप उस पर जीरो दे दो, ठीक है। तो यहाँ देखिए चौंतीस पैंसठ में चार का स्थानीय मान कितना हो जाएगा, यहाँ पे चार सौ हो जाएगा। इसी तरह आप इस संख्या में जो है सात का स्थानीय मान पहले निकाल लो। तो इस संख्या में अगर हम सात का स्थानीय मान निकालते हैं दोस्तों, देखिए क्या होता है। ये संख्या सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है इकहत्तर हज़ार दो सौ पैंतालीस, ठीक है, इकहत्तर दो सौ पैंतालीस दिया गया और इसमें बोल रहा है आपको सात का स्थानीय मान निकालने के लिए, ठीक है। तो सात का स्थानीय मान जब आप निकालोगे तो सात में देखो कितना जीरो आ जाएगा, चार जीरो आ जाएगा। तब दोनों का आपको यहाँ पे स्थानीय मान निकल गया। उसके बाद आपको बोल रहा है कि दोनों के स्थानीय मान का योगफल निकालना है। योगफल का मतलब बच्चों होता है यहाँ पे जोड़, ठीक है, यानी कि दोनों को क्या करना है आपको जोड़ करना है। तो सिंपल सा बात है, आप योगफल निकाल दीजिए, यहाँ पे दोनों का योगफल निकाल दीजिए। तो पहला संख्या यहाँ पे कितना है, चार सौ है, और दूसरा यहाँ पे कितना है बच्चों, सत्तर हज़ार है, ठीक है, सत्तर हज़ार है। दोनों को आप जोड़ दो, जोड़ने के बाद आपको जो भी आ जाएगा वही क्या आएगा, फाइनली इसका आंसर आ जाएगा। जब आप जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, सत्तर हज़ार चार सौ जो है ये फाइनली आपका आ जाएगा। तो देख सकते हैं कि इसमें कौन सा आंसर जो है वो सही होगा। तो यहाँ पे सी आंसर में आप देख सकते हैं बच्चों सत्तर हज़ार चार सौ जो है वो दिया हुआ है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि सी आंसर यहाँ पे आपका बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और इसी तरह के प्रश्न जो है आपको दोस्तों एग्जाम में देखने को मिलेंगे। इससे थोड़ा बहुत कुछ एडवांस प्रश्न भी आएगा, उसको भी हम लोग क्या करेंगे आगे देख लेंगे। पहले हम लोग बेसिक प्रश्न को देख लेते हैं। तो ये क्वेश्चन हमको उम्मीद है कि आप लोग को समझ में आ गया होगा, ठीक है। और इसका PDF इसका PDF भी बच्चों आपको मिलेगा, कहाँ PDF मिलेगा इसके बारे में हम इसी वीडियो में जो है डिस्कस कर लेंगे आगे, ठीक है। तो चलिए अगले प्रश्न को हम लोग क्या करते हैं, देखते हैं। तो चलिए अगला प्रश्न आ गया आपके सामने। इसमें पूछा जा रहा है दो नंबर प्रश्न में, दो नंबर प्रश्न में पूछा जा रहा है कि संख्या इक्यानवे उनचालीस पैंतालीस यहाँ दिया हुआ है में नौ के दोनों स्थानीय मानों का अंतर बताइए। यहाँ पे देखिए बच्चों दो नौ है, कितना नौ यहाँ पे दिया हुआ है, दो नौ दिया हुआ है। पहला नौ तो आपका ये हो गया और दूसरा नौ आपका ये हो गया। इस दोनों नौ के स्थानीय मानों का अंतर बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, संख्या लिख लेते हैं, ठीक है। सोल्यूशन करेंगे तो सबसे पहले हम लोग संख्या लिखेंगे नाइन वन थ्री नाइन, ठीक है, और फोर फाइव जो है आपका संख्या दिया गया है। इसमें दोनों नौ का स्थानीय मान निकालना है, ठीक है। क्या करना है, दोनों नौ का स्थानीय मान हमको क्या करना है, निकालना है। तो सबसे पहले इस नौ का स्थानीय मान हम लोग निकाल लेते हैं। देखिए ये नौ हुआ, उसके बाद कितना अंक है, दो अंक है, तो दो जीरो हम लोग दे देंगे तो नौ सौ हो गया। उसके बाद देखिए इसका अगर हम स्थानीय मान निकालेंगे तो ये नौ लिखेंगे और उसके बाद देखिए कितना अंक है, पाँच अंक है, तो पाँच शून्य यहाँ पे हम क्या करेंगे, दे देंगे। तो दोनों का स्थानीय मान जो है हमको निकल करके आ गया। पहला का स्थानीय मान यहाँ पे नौ सौ निकला है और दूसरा का जो स्थानीय मान है नौ लाख जो है आपको निकल के आया है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है क्वेश्चन में कि दोनों के स्थानीय मानों का अंतर, अंतर का मतलब होता है दोस्तों घटाओ, यहाँ पे दोनों का घटाव करना है। तो आप लिखिए अंतर बराबर, अंतर आपको निकालना है ना, तो अंतर जब आप निकालोगे तो इसमें से आप छोटा बड़ा में से छोटा घटाओगे ना, तो बड़ा जो है वो कितना है, ठीक है, इसमें से आप नौ सौ क्या करो घटा दो। जब आप घटाओगे तो आपको कितना निकल के आएगा, eight nine nine one double zero, ये जो है आपको निकल करके आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि आंसर में आपका कौन सा आंसर में जो है इतना आपको दिख रहा है। तो सिंपली से आप देख सकते हैं दोस्तों ये जो है आपको ए ऑप्शन में दिख रहा है, ठीक है, यानी कि ए ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है बहुत ही आसान तरीके से इस तरह के सवाल को हल कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये भी सवाल आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपके समझ में नहीं आया होगा तो आपको ये PDF जो है वो प्रोवाइड करा दिया जाएगा, वहाँ से आप इसका प्रैक्टिस कर सकते हैं। फिर भी अगर समझ में नहीं आए तो आप हमें कमेंट के जरिए बता सकते हैं कि सर सवाल हमको समझ में नहीं आया, तो फिर हम कभी इसको डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न को हम की ओर हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पे अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है और ये थोड़ा सा जो है दिमाग लगाने वाला प्रश्न है, इसमें आप लोग थोड़ा सा दिमाग लगाइए, ठीक है। यहाँ बोल रहा है पाँच अंकों, यहाँ पे पाँच अंक आपको दिया गया है बच्चों, पाँच अंक आपके सामने दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच अंक दिया गया है, जीरो एक चार तीन पाँच से बनने वाली पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या, पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या तथा पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या का अंतर जो है वो क्या होगा, ये आपको पूछ रहा है, ठीक है। इस संख्या से आपको पाँच अंक का एक सबसे बड़ी संख्या बनाना है, क्योंकि देखिए यहाँ पे पाँच अंक दिया है कि नहीं, यहाँ पे पाँच अंक आपको दिख रहा है, पाँच अंक यहाँ पे क्या किया जा रहा है दोस्तों, दिख रहा है। तो इस संख्या से आपको क्या करना है, इस संख्या से पाँच अंक की एक सबसे बड़ी से बड़ी संख्या बनानी है और दूसरा जो है सबसे छोटी से छोटी संख्या बनानी है और दोनों का अंतर आपको निकालना है, यानी कि दोनों को घटाकर जो आएगा वही आपको लिखना है। देखिए सोल्यूशन कीजिए, सोल्यूशन करेंगे तो देखिए सबसे पहले संख्या यहाँ पे दिया गया है, दिए गए अब देखिए दिया गया तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम जो भी संख्या दिया गया उससे सबसे बड़ी संख्या बनाते हैं, ठीक है। तो लिखेंगे यहाँ पे हम दिए गए दिए गए अंकों से बनने वाली बड़ी संख्या। सबसे पहले हम लोग बड़ी संख्या ले देख लेते हैं। तो बड़ी संख्या कितना बनेगा बच्चों, बड़ी संख्या जब भी हम बनाएंगे तो क्या करेंगे, सबसे पहले बड़ी संख्या को रखेंगे। तो बड़ी संख्या इसमें क्या है, पाँच है, उसके बाद चार है, उसके बाद तीन है, उसके बाद एक है और उसके बाद जीरो है। तो सबसे बड़ी संख्या क्या बन के आ गया, यहाँ पे इतना अंक आ गया। उसके बाद फिर हमको निकालना है दिए गए संख्या से, दिए गए अंकों से क्या करेंगे, सबसे छोटी संख्या, छोटी संख्या अब हम लोग क्या करेंगे, निकालेंगे। तो छोटी संख्या निकालने के लिए क्या करेंगे, सबसे छोटी संख्या को शुरू में रखेंगे। तो देखिए सबसे छोटी तो जीरो है, लेकिन जीरो को अगर हम शुरू में रखते हैं तो ये पाँच अंकों का संख्या हमको नहीं बन पाएगा, ये चार अंक का संख्या ही रह जाएगा। इसलिए क्या करेंगे, पहले एक को लेंगे, उसके बाद जीरो को लेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, तीन को लेंगे, उसके बाद चार को लेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, पाँच को लेंगे। तो इस तरह से देख सकते हैं कि सबसे छोटी संख्या भी हमारे पास आ गया। अब बोल रहा है कि अंतर, अब क्या निकालना है, अंतर निकालना है। तो सिंपल सा बात है, आप यहाँ पर अंतर निकाल दीजिए, दोनों को आप घटाइएगा अंतर आ जाएगा, ठीक है। आप अंतर दोनों के बीच का निकाल दीजिए। तो सबसे बड़ी संख्या में से सबसे छोटी संख्या निकालेंगे तब तो अंतर निकलेगा। तो सबसे बड़ी संख्या यहाँ पे है five four three one zero, घटे यहाँ पे निकालना है कितना, दस थ्री फोर फाइव, इस संख्या को घटाना है। तो जब आप घटाएंगे बच्चों तो ये घट करके आ जाएगा four three nine six five. आप क्या करना है, इसको कैलकुलेट करके देख लेना, इतना ही जो है वो आएगा, ठीक है। इसमें से आप इसको जब घटाएंगे तो ये कितना बचेगा, four three nine six five आपको आएगा। तो देख सकते हैं कौन से आंसर में है फोर थ्री नाइन सिक्स फाइव, यानी कि ए ऑप्शन में ये आपको देखने को मिल रहा है। तो ए आंसर जो है यहाँ पे बिल्कुल ही इसका सही हो जाएगा। तो इस तरह से आपका तीसरा क्वेश्चन भी जो है वो सॉल्व हो गया। देख सकते हैं दोस्तों कितने आसान तरीके से जो है क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं यहाँ पे इसमें, और आपको चार से पाँच नंबर बहुत ही आसानी से जो है आपके एग्जाम में मिल जाएगा इस टॉपिक से। तो इसलिए आप लोग को क्या करना है, एक एक क्वेश्चन को अच्छे से देखना है और अंत तक देखना है। चलिए अब अगले क्वेश्चन के ओर हम लोग बढ़ते हैं। चौथा नंबर जो क्वेश्चन है वो आपके सामने है। चौथा क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा जा रहा है कि वह कौन सी संख्या है जिसे स्वयं से गुणा करने पर तीन सौ पैंसठ से चार कम आए, ठीक है। वह कौन सी संख्या है जिसको स्वयं से अगर हम गुणा करेंगे तो वो तीन सौ पैंसठ से चार मतलब तीन सौ इकसठ जो है वो आएगा। तो देखिए सबसे पहले तो इसमें हमको संख्या ही नहीं पता है। तो आपको पता होगा बच्चों कि जब भी किसी सवाल में कोई संख्या हमें नहीं पता हो तो उसको हम लोग क्या करते हैं, कुछ ना कुछ मान लेते हैं, ठीक है। तो आप देखिए सोल्यूशन करते हैं इसका, फिर ये सवाल भी क्या हो जाएगा, बहुत ही ईजी हो जाएगा आप लोग के लिए। तो जब सबसे पहले आप सोल्यूशन जब करेंगे तो देखिए संख्या तो हमको नहीं पता है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम संख्या मान लेंगे। क्या करेंगे, माना वह संख्या कितना है, वो संख्या को हम एक्स मान लेते हैं, ठीक है। अब देखो, देखिए अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम लोग अगर चले तो क्वेश्चन बोल रहा है कि वो कौन सी संख्या जिसे स्वयं से गुना करने पर, तो अब संख्या तो पता चल गया हमको, अब उसको स्वयं से गुना करना है, तो वो संख्या एक्स है, उसको हम एक्स से ही अगर गुना करते हैं तो हमको प्राप्त होता है तीन सौ पैंसठ से चार कम, यानी कि तीन सौ पैंसठ में से चार घटा देंगे तो उतना जो है हमको प्राप्त हो जाता है। अब देखो, या आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, एक्स गुने एक्स करेंगे तो कितना होगा, ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और इधर तीन सौ पैंसठ में से चार घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, तीन सौ इकसठ आ जाएगा। यहाँ तक समझे बच्चे आप लोग। अब देखो, या आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, एक्स को इधर रख लो, स्क्वायर को अगर उधर ले जाओगे तो ये क्या होगा, रूट में आ जाएगा, तीन सौ इकसठ जो है वो रूट में आ जाएगा, ठीक है। या देखो तीन सौ इकसठ को आप उन्नीस गुने उन्नीस रूट लिख सकते हैं, और आपको पता है दोस्तों जब रूट में जोड़ा लग जाता है तो उसमें से एक क्या कर लेते हैं हम लोग, बाहर कर लेते हैं, ठीक है। यानी कि उन्नीस जो है यहाँ पे एक्स का मान आ गया, एक्स का मान कितना आया यहाँ पे, एक्स का मान यहाँ पे कितना आया, एक्स का मान जो है यहाँ पे कितना आ गया, उन्नीस आ गया, आ गया कि नहीं। तो देख सकते हैं दोस्तों कि वह कौन सा संख्या है, उन्नीस, यानी कि सी ऑप्शन यहाँ पे आपका बिल्कुल ही सही हो जाएगा, ठीक है, यानी कि उन्नीस। तो देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से उन्नीस जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं? सिंपल सा देखिए, जब भी नहीं दिया रहे कुछ भी तो उसको मान लीजिए, उसके बाद जो क्वेश्चन कर रहा है उसके अनुसार आप चलेंगे, आपका सवाल जो है वो सोल्व हो जाएगा। यहाँ पे हम क्या किए, कोई संख्या नहीं पता था, संख्या को एक्स मान लिए, उसके बाद प्रश्न में ही बोला जा रहा है कि उस संख्या को उसी संख्या से गुना करने पे एक तीन सौ पैंसठ से चार कम आता है, तो उस संख्या को हमने उसी संख्या से गुना कर दिया, वो संख्या हमने एक्स माना था, एक्स को एक्स से ही गुना किया तो हमको प्राप्त हुआ तीन सौ पैंसठ से चार कम। चार कम कब होगा, जब उसमें से चार घटाएंगे तब तो कम होगा। अब उसको सोल्यूशन किए यानी कि सॉल्व किए तो निकल करके कितना आ गया, उन्नीस जो है आ गया। तो इस तरह से जो है आप बहुत ही आसान तरीके से प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला यहाँ पे पाँच नंबर प्रश्न है, इसमें पूछा जा रहा है, ये एपी का प्रश्न है, समांतर श्रेणी का प्रश्न है। इसमें पूछा जा रहा है कि श्रेणी माइनस चार दो आठ डॉट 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 का उन्नीसवां पद क्या होगा। यहाँ पे उन्नीसवां पद जो है आपसे पूछा जा रहा है। बहुत ही सिंपल प्रश्न है, अगर आप क्लास दसवीं पढ़े होंगे, दसवीं में अगर आप पढ़े होंगे समांतर श्रेणी, तो इसको आप बहुत ही आसानी से हल कर सकते हैं। देखिए इसको आप हल कीजिए, हल कीजिए इसको, ठीक है। थोड़ा कलम का जो साइज है वो छोटा कर लेते हैं, फिर अच्छा लगेगा, ठीक है। इसको जब आप हल करेंगे बच्चों तो देखिए यहाँ पे एक गौर कीजिए, ये कितना क्या है, इसको ये मानते हैं ना, तो ये बराबर कितना दिया हुआ है, यहाँ पे चार दिया हुआ है सबसे पहले, ठीक है। अब इसीलिए हम, और ये हो गया आपका ए वन, इसको आप मानेंगे ए टू, ए थ्री, इसी तरह से हम लोग मानते हैं ना, लास्ट में एन होता है। तो देखिए ये तो आ गया, अब हमको डी निकालना है, डी निकालेंगे उसके बाद ही तो यहाँ पे पद एनमा पद निकल पाएगा। तो डी निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ए टू घटे ए वन करते हैं तो डी निकल जाता है। तो ए टू कितना है, दो, दो है ना, और घटे ए वन कितना है, माइनस दो है, माइनस चार है, ठीक है। अब देखो दो माइनस माइनस प्लस चार, तो ये कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, यानी कि डी आपका निकल करके आ गया कितना, छः। तो जब ए भी आ गया आपके पास, डी भी आ गया, तो इसलिए आप लोग क्या करो, यहाँ पे एनमा पद इसका निकाल लो। इसीलिए एनवा पद आप निकाल लो इसको बहुत ही आसानी से। तो एनवा पद बराबर क्या होता है, A plus N minus one into जो एन इंटू डी होता है, ठीक है। अब इस फार्मूला पे आप जो बैठाएंगे, अब इसीलिए क्या करो, आप उन्नीसवां पद निकाल लो, उन्नीसवां पद निकाल लो। तो उन्नीसवां पद कैसे निकलेगा, देखो ए है तो ए कितना यहाँ पे दिया हुआ है, ए दिया हुआ है माइनस चार, ए कितना दिया हुआ है माइनस चार प्लस एन, एन कितना है, एन उन्नीस यहाँ पे है, यही है ना एन, एन आपका हो गया एनवा पद, एन उन्नीस है माइनस वन और डी कितना आया आपको, तो डी आया है यहाँ पे छः, तो छः दे देंगे। अब देखो इसको सिंपल से आप क्या कर सकते हैं, सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। माइनस चार हो गया प्लस उन्नीस में से एक गया था अठारह हो गया, और ये क्या आ जाएगा गुना में ये हो जाएगा छः। अब देखो इसको जब आप सोल्व करोगे तो ये कितना हो जाएगा, अठारह छः के एक सौ आठ, ये घटे इसको इधर कर लो तो कितना हो जाएगा, सौ आठ में से चार जाएगा तो एक सौ चार जो है आपका आ जाएगा। तो उन्नीसवां पद यहाँ पे कितना आया, उन्नीसवां पद यहाँ पे कितना आ गया, उन्नीसवां पद यहाँ पे एक सौ चार जो है वो आ गया, यानी कि एक सौ चार देखिए सी ऑप्शन में यहाँ पे आपको दिख रहा है, यानी कि सी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से क्या कर सकते हैं, सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। बताइए ये सवाल सही समझ में आपको आया कि नहीं। अगर आप लोग को समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करके, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए चलिए अगला प्रश्न अब हम लोग क्या करते हैं, देखते हैं। अगला छठा प्रश्न देखिए, ये भी प्रश्न बहुत ही सिंपल है। इसमें बोला जा रहा है कि आलोक को दो का पावर पाँच इंटू नौ का पावर दो लिखने को कहा गया, लेकिन वो क्या किया दोस्तों, उसको ये पच्चीस सौ बिरानवे जो है वो लिख दिया। तो बोल रहा है कि इतना तथा इतना के मानों में क्या अंतर है ये आपको बताना है, ठीक है। उसको इतना लिखने के लिए बोला लेकिन वो लिख दिया बच्चा ये, तो बोल रहा है कि इतना और इतना के मानों के बीच में क्या अंतर है ये आपको सिंपली क्या करना है, बताना है। तो जब भी इस तरह के प्रश्न को हमको निकालना पड़ेगा तो क्या करेंगे, हम दोनों के बीच में उसको हम तुलना कर देंगे। क्या कर देंगे, तुलना कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे अंतर निकालना है ना, तो देखो यहाँ पे है टू का पावर पाँच इंटू नौ का पावर दो बराबर कितना है, सॉरी एक सेकंड, इसको तुलना करेंगे ना, माइनस करेंगे, ठीक है। तो देखो माइनस कितना करना है, पच्चीस सौ, तब तो दोनों के बीच में तुलना होगा। तुलना का मतलब होता है अंतर का मतलब तुलना ही करना होता है, मतलब उस दोनों के बीच में निकालना होता है, ठीक है। अंतर निकालने के लिए बोला है यहाँ पे देखिए अंतर, अंतर का मतलब क्या होता है, घटाव होता है। दोनों के बीच में क्या अंतर है, तो देखिए अब इसका जब करोगे दो गुने दो गुने पाँच बार करोगे तो कितना हो जाएगा, ये बत्तीस हो जाएगा। Two into two into two into two into two, यानी कि दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस हुआ, ठीक है, गुने। अब देखो नौ को नौ से गुना करो तो नौ नौ इक्यासी होगा। यहाँ तक आपको समझ में आया कि नहीं बताइए, हुआ ना नौ नौ इक्यासी। उसके बाद देखिए अब ये माइनस है पच्चीस सौ बिरानवे है। अब देखिए बत्तीस गुने इक्यासी जब आप करेंगे तो ये भी हो जाएगा आपका पच्चीस सौ बिरानवे ही हो जाएगा, और पच्चीस सौ बिरानवे इधर पहले से है तो पच्चीस सौ बिरानवे में से पच्चीस सौ बिरानवे घटेगा तो कितना हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। तो दोनों के बीच का अंतर कितना हो गया यहाँ पे, जीरो हो गया, यानी कि डी ऑप्शन जो है यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देख सकते हैं कितना ही सिंपल सिंपल प्रश्न जो है आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इस तरह से जो है आप क्या कर सकते हैं, सवाल को बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं, ठीक है। अब चलिए हम लोग आगे देखते हैं प्रश्न और भी एक दो चार प्रश्न को क्या करते हैं देख लेते हैं, ठीक है। चलिए अगला सात नंबर प्रश्न देखिए, ये भी बहुत सिंपल प्रश्न है। अगर आप बट्टे पर का जोड़ बनाए होंगे तो आप इसको आसानी से बना सकते हैं। इसका थोड़ा सा ट्रिक हम आपको बता देते हैं कि किस तरह से इस तरह के सवाल को बनाया जाता है। देखिए इसमें हम लोग क्या करते हैं, सबसे नीचे से पहले सोल्व करना शुरू करते हैं। जैसे ही जब आप क्या करेंगे, नीचे से सोल्व करना इसको शुरू करेंगे तो ये धीरे धीरे क्या होगा, छोटा होता चला जाएगा। क्या होगा बच्चों, छोटा होता चला जाएगा और बहुत ही आसानी से आप इसको क्या कर पाएंगे, सोल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो देखिए इसको हम नीचे से सोल्व करते हैं तो क्या होता है। सबसे पहले आप इसको सोल्व करो, ठीक है, इसको सोल्व करो तो उससे पहले देखो यहाँ पे क्या है, उससे पहले जो भी है उसको लिख दो, three plus one by three plus one. अब इसको जब आप सोल्व करोगे, यहाँ पे देखो थ्री बट्टा वन कर देते हैं, माइनस वन बट्टा टू कर देते हैं। अब इसको देखो ये दो आया, एक एक से दो करो तो छः, ये माइनस में आ जाएगा एक, मतलब पाँच बट्टा दो आ गया यहाँ पे। इसको जब हम सोल्व किए तो कितना आया, पाँच बट्टा दो आया ना, यहाँ पे देख सकते हैं पाँच बट्टा दो आया, तो यहाँ पे लिख देंगे हम लोग पाँच बट्टा दो, लिख सकते हैं कि नहीं। देखिए इतना आपको समझ में आया। उसके बाद देखिए क्या करेंगे, उसके बाद अब हम लोग क्या करेंगे, इसको सोल्व करेंगे, इसको सोल्व करेंगे। देखिए बच्चों तो ये कितना है ऊपर में one by three plus one by फिर थ्री प्लस यहाँ पे देखिए इसके बट्टा में अगर हम एक दे देंगे तो ये कितना हो जाएगा, पलट जाएगा, पाँच बट्टा दो है तो दो बट्टा पाँच इसको हम लिख सकते हैं, ये दो बट्टा पाँच हो जाएगा आप आसानी से। अब देखिए अब क्या करेंगे, अब इसको सोल्व करेंगे हम लोग, इसको जैसे ही सोल्व करेंगे तो और जो है ये क्या हो जाएगा, थोड़ा सा छोटा हो जाएगा। तो अब देखिए ऊपर में वन थ्री प्लस वन बट्टा, देखिए तीन प्लस दो बट्टा पाँच को आप सोल्व करो, तीन प्लस दो बट्टा पाँच को आप सोल्व करोगे तो देखो क्या होगा, तीन के बट्टा में एक दे दो प्लस दो बट्टा पाँच, इसका बट्टा पर का जोड़ निकालो तो एक और पाँच का लोग एलसीएम जो है कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। और एक से पाँच गुना करो तो पाँच मरतबा लगेगा, तो इसको गुना करो तो पाँच तिया कितना हो जाएगा, पंद्रह प्लस दो तो कितना हो जाएगा, सत्रह बट्टा जो पाँच है ये आपका निकल गया। ये कितना निकल गया, सत्रह बट्टा पाँच जो है आपका आ गया। तो इसको आप सत्रह बट्टा पाँच आसानी से क्या कर सकते हो, लिख सकते हो, ठीक है। अब देखो इतना तो समझ गए। अब देखो ये कितना यहाँ पे छोटा है। अब इसके बट्टा में भी आप क्या कर सकते हो बच्चों, यहाँ पे इसके बट्टा में भी आप एक दे दोगे यहाँ पे, तो एक बट्टा एक गुने जैसे ही भाग में गुना में जाएगा तब ये पलट जाएगा, तो पाँच बट्टा क्या हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा। तो आप देखिए इसको हम यहाँ यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए एक बट्टा तीन प्लस, देखिए इसको जब हम करेंगे तो क्या हो जाएगा, पाँच बट्टा यहाँ पे सत्रह जो है वो आ जाएगा। इसको जब आप सोल्व करोगे पाँच नहीं, इसको जब आप सोल्व करोगे तो कितना होगा, पाँच बट्टा सत्रह जो है यहाँ पे आ जाएगा। अब सिंपल सो आप आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है, अब इसको सोल्व करना है। जैसे इसको सोल्व करोगे आपका जो है आंसर आ जाएगा। तो एक बट्टा, अब इसको सोल्व करो अलग में, फिर इसको हम लोग क्या करेंगे मिटा देंगे। तीन बट्टा एक इसको अपने मन से कर देते हैं, प्लस एक सेकेंड, अब देखो पाँच बट्टा सत्रह, इसका सत्रह एलसीएम आया, सत्रह सत्रह तिया इक्यावन हो जाएगा प्लस पाँच, तो इक्यावन पाँच कितना हुआ, छप्पन बट्टा सत्रह आया। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं आसानी से छप्पन बट्टा सत्रह जो है लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं बताइए, लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे आप एक चीज़ गौर कीजिए, ठीक है, आप फिर आपको नहीं समझ में आए तो फिर आप हमको बोल सकते हैं। अब देखिए इसके एक बट्टा में एक आराम से रख सकते हैं, नहीं सकते हैं, इसका मेन बट्टा दे सकते हैं। तो देखिए एक बट्टा एक हो जाएगा, ये भाग में तो गुना में जाएगा, गुना में तो ये पलट जाएगा, सत्रह बट्टा छप्पन हो जाएगा, ठीक है। आप देखो कोना कोने गुना करो तो ये कितना रह जाएगा, सत्रह बट्टा छप्पन ही रह जाएगा कि नहीं रह जाएगा। तो देख सकते हैं कि सत्रह बट्टा छप्पन यहाँ यहाँ पे जो आंसर है बच्चों वो सी ऑप्शन में आपको दिख रहा है। सी ऑप्शन में सत्रह बट्टा छप्पन जो है वो दिख रहा है। तो इस तरह से सी आंसर जो है इसका बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। इस तरह से आप इस तरह के सवाल को चाहे कितना भी लंबा क्यों ना रहे, उसको आप नीचा से जैसे ही सोल्व करते जाओगे, नीचे से आपको सोल्व करते जाना है, बिल्कुल अपने आप ये क्या हो जाएगा, छोटा होता चला जाएगा और आपका जो आंसर है वो लास्ट में मिल जाएगा, ठीक है। इस तरह से सातवां प्रश्न देख लिया आप लोग दोस्तों, कितना ही आसान था। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, आठवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे आठवां प्रश्न देखिए, इसमें पूछा जा रहा है बच्चों के दल में, एक बच्चा का दल है जिसमें 1250 आम बांटे गए, टोटल 1250 आम वहाँ पे बांटे गए। प्रत्येक बच्चे को दल में कुल बच्चों की संख्या का दुगुना आम जो है वो दिया गया। तो दल में कुल कितने बच्चे थे, यहाँ पे दल में कितने बच्चे थे ये हमको नहीं पता है। और आपको पहले भी हमने बता दिया दोस्तों कि जब भी हमको पता नहीं रहे कोई भी चीज़ तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, मान लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम इसका सोल्यूशन निकालते हैं, यानी कि हल करते हैं। तो सबसे पहले हम मानते हैं, ठीक है, माना दल में बच्चों की संख्या, जो कि संख्या बराबर एक्स मान लेते हैं, ठीक है, एक्स मान लेते हैं। तो एक्स का दुगुना कितना होगा बताओ, ठीक है। प्रत्येक बच्चे को दल में कुल बच्चों की संख्या का दुगुना आम यहाँ पे दिया जाता है, ठीक है। तो इसलिए आप लोग क्या करो, देखो एक्स और एक्स का दुगुना दिया जाता है ना, बराबर कितना आम यहाँ पे हो, बारह सौ पचास आम। देखिए क्योंकि देखिए दुगुना यहाँ पे लिए, क्योंकि यहाँ पे पहले ही बताया जा रहा है कि कुल बच्चों की संख्या का दुगुना आम जो है उसको दिया जाता है, ठीक है। प्रत्येक बच्चे को दल में कुल बच्चों की संख्या का दुगुना आम जो है दिया जाए, तो सब बच्चे की संख्या एक्स माने तो उसका दुगुना कितना होगा, दो एक्स होगा कि नहीं। अब देखो एक्स का का मतलब गुना, ये टू एक्स बराबर कितना आ जाएगा, बारह सौ पचास आ गया। अब इसको आप सोल्व करोगे तो बहुत ही आसानी से ये क्या आ जाएगा, आपका जो आंसर है आपके सामने आ जाएगा। तो एक्स गुने टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा, दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, दो एक्स स्क्वायर बराबर यहाँ पे बारह सौ पचास जो है आपको आ जाएगा। उसके बाद देखिए, उसके बाद अगर आप क्या करते हैं, एक्स स्क्वायर को इधर रहने देते हैं और दो को उधर भेजते हैं तो ये बारह सौ पचास बट्टा जो है वो दो हो जाएगा, यानी कि एक्स स्क्वायर बराबर आपका हो जाएगा छः सौ पच्चीस हो जाएगा। जब आप क्या करेंगे, इसको इधर रखेंगे, स्क्वायर को उधर भेजेंगे तो ये छः सौ पच्चीस जो है रूट अंडर में चला जाएगा, यानी कि रूट अंडर पच्चीस गुने पच्चीस जो है आपका आ जाएगा। तो एक्स बराबर यहाँ पे कितना निकल के आया, दो पच्चीस है तो एक पच्चीस बाहर आ जाएगा, यानी कि पच्चीस जो है आपको एक्स बराबर आ गया। एक्स हम माने थे बच्चों की संख्या, बच्चों की संख्या क्या माने थे एक्स, देख सकते हैं कि बच, बच्चा यहाँ पे कितना आ गया टोटल पच्चीस बच्चे जो है उस दल में थे, ये आपको यहाँ पे पता चल गया, यानी कि ये आंसर यहाँ पे इसका बिल्कुल ही जो है वो सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों अब अगले प्रश्न को देखते हैं। इस प्रश्न में पूछा बोला जा रहा है कि संख्या सैंतीस हज़ार बावन में सात के स्थानीय मान और अंकित मान का अंतर निम्नलिखित में से कौन सा, यानी कि इसका स्थानीय और अंकित दोनों मान निकालना है। देखिए आपको अगर स्थानीय मान या फिर अंकित मान निकालना नहीं आता है तो इसके बारे में हम आपको थोड़ा सा बता देते हैं, ठीक है। जैसे इसी क्वेश्चन को हम सोल्व सोल्व करते हैं। देखिए यहाँ पे दिया गया है सैंतीस जीरो बावन दिया गया है, ये संख्या आपके सामने दिया गया है। बोल रहा है कि सात के, देखिए यहाँ पे सात एक संख्या है, इसका स्थानीय मान और अंकित मान दोनों निकालना है, उसके बाद उसका जो है अंतर आपको यहाँ पे निकालना है। तो सबसे पहले देखिए इसका हम क्या करते हैं, अंकित मान निकाल देते हैं, ठीक है। तो सात का जब आप अंकित मान निकालेंगे तो वो सात ही होगा, ठीक है। इसका अंकित मान क्या होगा, अंकित मान सात ही होगा। किसी भी संख्या का अंकित मान वो संख्या स्वयं होता ही है, आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। किसी भी संख्या का अंकित मान वो संख्या स्वयं होता है जी, ठीक है जी। किसी भी संख्या का अंकित मान निकालने के लिए बोले तो वो संख्या वो स्वयं हो जाएगा। अब देखिए सात का अंकित मान तो निकल गया और इसका स्थानीय मान जो होगा बच्चों दोस्त वो क्या हो जाएगा सात। उसके बाद जितना भी अंक रहेगा उतना क्या करेंगे हम लोग, उस पर जीरो जो है वो दे देंगे। तो ये आप इसका हो गया स्थानीय मान जो है इसका हो गया। तो इस तरह से देख सकते हैं आपको अंकित मान भी निकल गया, स्थानीय मान भी निकल गया। उसके बाद बोल रहा है कि निम्नलिखित मान का अंतर यहाँ पे निकालने के लिए बोल रहा है। तो क्या कीजिए, आप बड़े संख्या में से छोटे संख्या को घटा दे। अंतर निकालने के लिए क्या करेंगे बच्चों, ठीक है, आप घटा दीजिए, सात हज़ार घटे आप सात कर दीजिए, ठीक है। सात हज़ार घटे सात जब आप करेंगे तो छः हज़ार नौ सौ तिरानवे जो है आपको, ठीक है, आपको यहाँ पे आ जाएगा। तो देख सकते हैं कि छः हज़ार नौ सौ तिरानवे किस ऑप्शन में दिख रहा है, यानी कि बी ऑप्शन में जो है यहाँ पे दिख रहा है, यानी कि बी जो है यहाँ पे बिल्कुल ही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आप इस तर, इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, संख्या पद्धति के जो भी क्वेश्चन आएंगे उसको आप बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं और आप अपने एग्जाम में तीन से पाँच अंक जो है फिक्स कर सकते हैं मैथ में। आपको पता है दोस्तों कि पचास अंक जो है मैथ पूछा जाता है, पचास क्वेश्चन मैथ से, और पचास क्वेश्चन आपको जीके से पूछा जाता है और पचास क्वेश्चन आपको जीएस से जो है पूछा जाता है, पचास क्वेश्चन। तो इस तरह से आपको टोटल डेढ़ सौ प्रश्न जो है आपके ITI प्रवेश परीक्षा में पूछे जाते हैं और सभी सब्जेक्ट का तैयारी आपको इस चैनल पे बिल्कुल ही फ्री में करवाया जा रहा है। तो इस चैनल को आप लोग क्या कीजिए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। अब आपको बता दोस्तों कि इसका PDF कहाँ मिलेगा, तो इसका PDF जो है आपको मिलेगा L G R study app पे, ठीक है। कहाँ मिलेगा, L G R study L G R study app पे इसका PDF आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप क्या कर सकते हैं, इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों आप L G R study app पे बहुत ही Online Test वगैरह दे सकते हैं, फ्री में आपको बहुत सारा स्टडी मटेरियल आपको देखने को वहाँ पे मिलेगा। तो आप लोग LGR Study अभी तक डाउनलोड नहीं किए हैं तो उसको भी आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आप अपने तैयारी को और भी बेहतर बनाना चाहते हैं तो आप हमारे website L G R study dot com को भी विजिट कर सकते हैं। वहाँ भी आपको Online Test और बहुत सारे स्टडी मटेरियल फ्री में देखने को मिल जाएंगे, तो वहाँ से भी आप अपने तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, ठीक है। शेयर दोस्तों जरूर कीजिए, शेयर करके, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो क्या कीजिए, चैनल को, ठीक है, सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आगे जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें या चाहे जब भी हम लाइव आए तो उसकी जानकारी आपको मिल सके। क्योंकि दोस्तों इस चैनल पे ओनली फॉर ITI प्रवेश परीक्षा के लिए के लिए ही वीडियो अपलोड होती है, उससे रिलेटेड ही जो भी वीडियो आपको है देखने को इस चैनल पे मिलेगी। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए। चलिए थैंक यू।